एक ऐसा शहर जहां दूर दूर से लोग सिर्फ लड़किया पटाने आते हैं और एक ऐसा शहर जो पूरा करोड़ पती लोगों से भराएं इसी शहर को दुनिया का सबसे विकसित और ताकत वर भी माना जाता है ये वो शहर है जो अमेरिका के सबसे बड़े शहर के रूप में अब्यार जाना जाता है तो दोस्तो इस शहर का नाम है कैलिफॉनिया, दोस्तो यहां की केपिटल सिटी सेक्रामेन्टो और यहां की सबसे बड़ी सिटी लॉस्ट एंजलेस है जो पूरी दुनिया में बहुत ही टेमस है, दोस्तो यहां की ऑफिसल लेंग्वेज केलिफोनिया में आज के दिन बहुत सारे करोड़ पती और अरब पती लोग रहते और अगर ये एक देश होता तो आज के दिन ये दुनिया का साथ वा सबसे अमीर देश होता दोस्तों शाहिद आप सभी इस बात पर विश्वास ना करों मगर केलिफोनिया के एक लाग तीस हजार से भी जादा लोग आज के दिन जेल में बन पड़े हैं केलिफोनिया और युनाइटेट स्टेट्स के तीन और राज्यों में लिंक मतभेद होने के चलते ही वहाँ पर औरतों का घर से बाहर जाकर रात को पार्टी करना गैर कानूनी हैं दोस्तो केलिफोनिया की एक फायर स्टेशन पर एक बलब 1991 में जलाय गया था जो अब तक भी किसी ने बन नहीं किया पूरी दुनिया के सबसे अमिर कंपनीज में से तीन कंपनीज के हैर क्वार्टर भी केलिफोनिया में मौजूद है दोस्तो इस कमाल की स्टेट में बढ़ने से कैलिफोनिया में हर साल बर्फ भी जादा पड़ती है कैलिफोनिया में 2014 में एक आरत को कुछ तस्वीरों के कारण ही इतना जादा मारा गया था कि उसकी वही पर मौत हो गई थी इसके अलावा पूरी दुनिया के 80% बादाम का उत्पादन भी कैलिफोनिया अकेला करता है विश्व का सबसे लंबा पेड और सबसे बड़ा पेड दोनों ही आज के दिन कैलिफोनिया में मौझूद है दोस्तों आप सभी कैलिफोनिया को बहुत ही एडवांस और टेक्नोलोजी वाला स्टेट मानते होंगे मगर शायद आप सब ये नहीं जानते होंगे कि कैल कल्चर का उत्पादन युनाटेट स्टेट्स के बाकी राज्यों से काफी ज़ादा अच्छा है और इसे के साथ ही केलिफोनिया में काम अधिक होने के चलते ही बाहर के लगभग 80,000 से भी ज़ादा लोग यहाँ पर नौकरी करने आते हैं कैलिफोनिया में युनाटेट स्टेट्स के वो पांच शहर आते हैं जो सबसी ज़ादा प्रदुशी थे 1980 से लेकर अब तक कैलिफोनिया में कुल तेस जेले बन चुकी है दोस्तो डैथ वैली जो की कैलिफोनिया में स्थित है या अमेरिका में सबसे गर्म सानों में से एक है या गर्मी के मौसम में टेंपरेचर लगबग 50 डिगरी सेंटिग्रेड के पार चला जाता है दोस्तो कैलिफोनिया अमेरिका का सबसे बड़ा शराब उत्पादक स्टेट है इटली, फ्रेंस और स्पेन के बाद कैलिफोनिया दुनिया में चौथा सबसे शराब उत्पादक शहर है कैलिफोनिया की GDP 3.5 ट्रिलियन डॉलर है दोस्तों कलिफोनिया की लड़कियों को बहुत ज़ादा एडवांस माना जाता है यहाँ की लड़किया काफी ज़ादा मॉडन मानी जाती है कलिफोनिया का एंवाइरनमेंट इतना अच्छा है कि यहाँ आकर आपका मूड अच्छा हो जाता है यहां के सी बीचीस, पार्क, थीएटर, जू और म्यूजियम वर्ल्ड में फेमस माना जता है सैन डियेगो कलिफोनिया में स्थित काफी फेमस सफारी पार्क है यह चिडिया घर अठारा सो एकर में फैला हुआ है दोस्तों आपने कहीं सारे हॉलिवूड मुवीज में इस ब्रिच को तो देखाई हुगा इस ब्रिच का नाम गोल्डन गेट ब्रिच है इसका निर्मान 1917 में किया गया था इसकी लंबाई 2.7 किलोमिटर है कलिफोनिया में स्थित केबल कार दुनिया में स्थित एक ऐसा केबल कार है जिसे मैन्योली अपरेट किया जता है